कि भाई कोई भी फीस नहीं रखांगे, फ्री रजिस्ट्रेशन रहोगा, बस आपने एक बार कॉल करके बताना है कि हम इस लाइन ते हाँ, इस चीज़ में यो करा हाँ, तो आप जुड़ आप ते जुड़ना चाहो हाँ। स्टार्टिंग यह थी कि भाई अगर कोई बालक ऐसा भी है ना कि जो भाई नु कहे कि भाई मेरे पर तो अप डाउन के पैसे नहीं है, तो कोशिश यह रहेगी कि अप डाउन का उसका हम पे कर देवा। जो भी एक बंदा की भावना है, जो उसने वो लिख रहा है, तो उन्हें एक एक्सप्रेस करने का एक अच्छा मतलब प्लेटफॉर्म क्रिएट करा हाँ अपना हरियाणा में एक और अपने भारत में भी है कि यह चीज़ एक फेमस है कि आप भाईचारा में इतना हक जता सका हाँ और कितने शायद ना हो सकती यह चीज़।
अरे प्लेटफॉर्म मिल जाए। हम्म हम्म।
और भाई
तो भाई सबसे पहले तो राम राम, मैं आपका अपना पत्रकार सचिन कुमार फिलहाल कलानौर के अंदर बैठा हूँ भाई, जिला रोहतक, जिला रोहतक के कलानौर शहर के अंदर बैठा हूँ।
जिला रोहतक।
और यो जो शख्स मेरे साथ बैठे हैं यो भाई अंतु जांगड़ा है। और आप देख रहे होगे मेरे पीछे स्क्रीन और यो जो भी सिस्टम धरा है, तो यो एक स्टूडियो है भाई। और फिलहाल जो है मैं रोहतक तक भैणी जाऊँ था, लेकिन भाई का फ़ोन आ गया, ले शर्मा जी के थे मैं भाई भैणी जाऊँ रोहतक ते, ले आ जा यार तन चल दिखाऊँ, एक छोटी सी शुरुआत करिए, उस तो तना रूबरू करवा दो भाई के काम छेड़ा हमने। तो वही देखना आ गया था, पसंद आया तो मैं भाई एक वीडियो भाई के बना दिया। हाँ तो भाई साहब तो पहले तो राम राम,
राम राम भाई सारा ने।
क्या ज्ञान है?
बढ़िया जमा, तू बता अपनी।
<laughs> मैं तो राजी खुशी हूँ भाई। और अ, भाई की बता दूँ, स्ट्रगल लाइफ हमारे दोनों की लगभग सेम रही है, इतना स्ट्रगल शायद ही किसी ने कराया, सब करें अपनी ज़िंदगी में, हमने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कराया है। तो यो जो सिस्टम छेड़ा है, जो स्टूडियो है, के चीज़ कराया करो इसके ऊपर, गाने गुने बनाओ हो, कोई ब्याह की फिल्म तारो हो, के कराया करो?
यो स्टूडियो भाई अपना भाई है Ankit, the back bencher music नाम तो उसका साउंड का है। तो यो स्टूडियो तो बेसिकली उसका है, लेकिन अपन ने स्टार्ट करा The Stage Vibes नाम ते एक प्लेटफॉर्म जिस पे शायरी, पोइट्री वगैरह, story telling, comedy, stand up comedy जो आजकल चल रही है बहुत ज़्यादा यूथ में, तो उसके ऊपर अपन एक स्टार्टअप कराया है छोटा सा। तो उसका जो रिकॉर्डिंग वगैरह है या फिर जो उसकी वीडियो का मतलब शूट का है, वो सारा काम अपन यड़े करा है वह। तो भाई का थोड़ा सा मिल रहा है हेल्पिंग हैंड, तो उसकी उससे चल रहा है वो थोड़ा बहुत।
मतलब कहने का मतलब ये भाई, यो कौन सा बताया, back bencher म्यूजिक, और यो है भाई अंकित का।
The back bencher, हाँ हाँ हाँ, यो भाई अंकित का है भाई।
और तो हमने एक नया सौदा छेड़ा है, यो कविता शायरी और ये जो भी हुए हैं स्टोरी टेलिंग वगैरह वगैरह इनका, तो उसका नाम है The Stage Vibes.
हम्म हम्म। The Stage Vibes.
तो एक बार भाई कैमरामैन तक कहूँगा अगर घुमा के दिखा सका तो भाई यो जो है वो और दिखा दे भाई, क्योंकि देखो आदमी ने जितना बेरा उतना बतानी चाहिए। तो जो मेरे साथ भाई यो है अंतु जांगड़ा, यो भाई कॉलेज का दोस्त है मेरा, और हमने साथ में बीए करी है।
तो आज मैं फिर तो एक बार मौका मिल गया भाई तो मिलने का, तो मेरा ये फ़र्ज़ बना है कि अगर मेरे दो दो दाने हैं तो भाई वो मैं दिखा भी दूँ। तो भाई ने कही भाई ये सिस्टम है तो मैं चलो भाई का थोड़ा फ़ायदा हो जाए, बेनिफिट मिल जाए तो अच्छी बात है। अगर भाई आप मत हैं, कोई भी शायरी का शौकीन है, कविता का शौकीन है, तो भाई का चैनल है the stage vibes, उसके ऊपर सुन सका है।
The stage vibes.
और इसके अलावा है स्टोरी टेलिंग, चुटकुले चटकले भी हैंगे।
हाँ, स्टैंड अप कॉमेडी का आजकल बहुत ज़्यादा एक क्रेज़ हाँ चल रहा है कि मतलब आप देखो यूट्यूब पे तो बहुत ज़्यादा स्टैंड अप कॉमेडी का करें आजकल। मोस्टली यूथ में ये ज़्यादा वो चल रहा है, तो उसके चलते मतलब एक इंस्पिरेशन मिली थी। और तने तो बेरा है मतलब कि भाई भाई शायरी बहुत बढ़िया करया करता। तो कॉलेज ते हम साथ में थे, उन्नीस से इक्कीस बैच में गवर्नमेंट कॉलेज भिवानी पढ़े थे, तो भाई तो मुलाकात उड़े हुई थी। तो भाई शायरी तो कराया करता और गैला एक भाई और था नवीन शिवाल, उसका गैला भी थोड़ा सा अच्छा होता, तो उड़े ते थोड़ी सी इंस्पिरेशन मिली थी कि वो स्टार्टअप करना है मैंने। बस वो थोड़ा सा टाइम लग गया उसमें कि भाई थोड़ा सा बेसिक वगैरह सीखने में, तो उसमें टाइम लग गया, तो उस वजह से थोड़ा लेट चल रहे थे।
लेकिन फिलहाल हाल फिलहाल जो आप ही बैठे हैं जिस स्टूडियो के अंदर, यो कितनी बड़ी टीम है और मतलब कि कोई क्राइटेरिया भी है कि मतलब भाई ये चीज़ हो सके हैं या अलग अलग चीज़ आगे भी अपग्रेड होती रहेंगी?
हम्म हम्म। भाई जिस स्टूडियो में बैठे हैं यो तो है साउंड स्टूडियो म्यूजिक का है, भाई ने बहुत बढ़िया बढ़िया गाने भी दिए हैं, तो यो तो अंकित भाई का है। फिर उसके बाद सेकंड जो इसे स्टूडियो में है भाई फिलहाल चल रहा है, भाई ने दिखाया था कि स्टेज वाइब्स करके, तो इस पे जो प्लेटफॉर्म पे आपने बताई थी पोइट्री है, ओपन स्टैंड अप कॉमेडी है, या फिर भाई स्टोरी टेलिंग है, यानी कि जो भी एक बंदा की भावना है जो उसने वो लिख रहा है तो उनने एक एक्सप्रेस करने का एक अच्छा मतलब प्लेटफॉर्म क्रिएट करा।
Stage vibes प्लेटफॉर्म मिल जाए।
हाँ पा सोच कुछ राखी है, बहुत कुछ राखी है।
हम्म हम्म। तो मतलब आगे अपग्रेड होता रहना है, बात यह है टाइम टू टाइम।
तो हाँ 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 बिल्कुल, अपग्रेड अपग्रेड तो टाइम टू टाइम होना ही पड़ेगा। यह बात तो भाई शायद काफ़ी बार समझ चुके हैं, यह बात काफ़ी बार तय मतलब पता चला इन चीज़ों का।
क्योंकि भाई जिस टाइम पे कॉलेज में थे उस टाइम पे ज़िंदगी अलग थी, बहुत कुछ घटित भी हुआ हमारे साथ, ठीक है, लेकिन उससे सीख भी मिली कि सो मस्ट गो ऑन भाई, काम चलता रहना चाहिए, समय ना तो किसी के लिए रुके और ना रुके, ठीक है।
<laughs>
तो वही चीज़ सीख के जांगड़ा साहब भी मतलब अपना काम पकड़ के भाई काम धंधा, और मैं भी इस लाइन में आ गया।
बिल्कुल
तो वह जो चीज़ आप ही करया करते कॉलेज में तो वह ठीक थी, आप जो करना रहे हो ठीक है,
भाई वो जिस तरह के तने बताई थी कि टीनेज वाला टैग भी कह सका उसने, तो वो मतलब एक बचपना है कह सका उसने यार।
याद है।
उस टाइम में और इस टाइम में बहुत फर्क है। अगर उन बातों ना सोचा तो हंसी भी आवे है और कई बार भाई इमोशनल भी हो जावा कि वो टाइम था वो बहुत बढ़िया था यार।
और दुख भी हो। रियल टीम भाई खुश होया भाई की टीम जो है The Stage Vibes की लगा लो या फिर बैक बेंचर म्यूजिक वाले लगा लो, देख कर खुशी हुई भाई दिल में कि भाई इतना बढ़िया काम कर रहा है और दुनिया ने बेरा पटना चाहिए कि भाई कितनी मेहनत कर रही है। बहुत सारे नाम तो मैं देखो अपन किसी का लेना नहीं चाहिए, लेकिन जो ये सिस्टम कर रहे हैं कविता का, शायरी का, तो वो फीस दरिया कर रहे हैं, तो उसका क्या मैटर अपना?
हम्म, हम्म। हाँ, वह चीज़ भी भाई सबसे पहला मैंने वह ही चीज़ सोची थी, क्योंकि, अ, तू भी जानता हो अपने कॉलेज में कई बालक लिखा भी कर दे, तो वे सारे उस टाइम पे मतलब इस टाइम और उस टाइम में भी घना ही फर्क आया, हालांकि ज़्यादा साल नहीं हुए हैं लेकिन काफ़ी फ़र्क आया उस चीज़ में। उसका मैं अपग्रेड हो गया इस चीज़ में या फिर वे नहीं हो पाए, जो भी एक्स वाई जेड। लेकिन उसका एक मेन बात यह थी कि वो फीस उस टाइम पे चाहे भले ही सौ रखी दो सौ रखी, वो चीज़ ना ना होती भाई उस टाइम पे, ना दे पाते कई बालक भाई, या फिर दूर की वजह से ना आ पाते।
हाँ।
तो इस चीज़ का मैंने सबसे पहले यह टॉपिक कराया था कि भाई कोई भी फीस नहीं रखांगे, फ्री रजिस्ट्रेशन रहेगा, बस आपने एक बार कॉल करके बताना है कि हम इस लाइन ते हाँ, इस चीज़ में यो करा हाँ, तो आप जुड़, आप ते जुड़ना चाहो हाँ, ओनली यह चीज़ काफ़ी है। तो आप जो भी आना चाहो भाई उसका मोस्ट welcome हमारे सचिन भाई की तरिया।
<laughs>
और भाई जिस तरह मतलब जो भी जुड़ना चाहो वो जुड़ सका है, इसकी कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस अपन ने नहीं रखी है। स्टार्टिंग यह थी कि भाई अगर कोई बालक ऐसा भी है ना कि जो भाई इनू का है कि भाई मेरे पर तो अप डाउन के पैसे नहीं है, तो कोशिश यह रहेगी कि अप डाउन का उसका हम पे कर देवा।
अरे वाह, बहुत बढ़िया बात।
लेकिन मतलब यो हो कि उसमें टेलेंट हो यार, नू नहीं हो कि भाई वो कुछ का कुछ करने लग रहा है, तो वो चीज़ हमने नहीं चाहिए भाई, उनका खातर हाथ जोड़ के पहले ही तो भाई माफ़ी चाह। हाँ। लेकिन हाँ, अगर कोई बंदा अच्छा लिखे है तो वो आओ और भाई अपना शूट करवाओ, फ्री शूट है, तो आपने देख भी लिया होगा कि सेटअप है, क्या चीज़ है, किस चीज़ तक करने लग रहे हैं, तो वो सारी चीज़ आपने देख ली। तो मतलब यो स्टार्टअप नहीं, मतलब एंड तक यो रहेगा कि कोई रजिस्ट्रेशन फीस नहीं रहेगी इसकी।
मतलब वह आले नहीं चाहिए जो नु क्या करे लाडू या हमारी कुत्ती है अरे आई बस कुत्ती है, ठीक है, वह नहीं चाहिए अपना बात यह।
<laughs> हाँ, वे, वे नहीं चाहिए भाई, कुछ बात का मतलब, मतलब होना चाहिए और कुछ एक प्रोफेशनलिटी चीज़ है तो वो भी होनी चाहिए। यूं नहीं आओ कि भाई बात की बात मारने लाग रहे हैं, तो वह चीज़ अपन नहीं चाहिए थी।
भाई कह का कह जोड़ने वाले नहीं चाहिए जो लास्ट में राइमिंग बिठा दे और बीच में चाहे कुछ भी जान दो, वो नहीं होना चाहिए।
<laughs>
एक देखनी है ना, मतलब स्वाद आना चाहिए कि भाई हाँ इसका मतलब बना है।
हाँ बिल्कुल,
ये
उसका शायरी एक्चुअल में चीज़ तो जितना मैं समझूं, मैं इतना इस लाइन तक नहीं जुड़ रहा सचिन भाई, लेकिन तने फिर भी बेरा है।
तो जिस दिन मैंने मिला बस कम है, ठीक है, और जिस दिन ये नो कहे ना भाई, उस दिन पाछा भाई साहब कहानी ने ऐसा मोड़ लिया है, ऐसी घुमा दी इसने लड़के ने, अक बस ठीक है।
<laughs> अच्छा सचिन, अ, मतलब उस चीज़ का कोई बेनिफिट होया, मतलब तने क्या लागे उस तक बेटर होनी थी आज तक, या फिर मतलब आज तक बैक में जाने थे आपा जो आपा मिले वो इंसिडेंट होया या तेरे खातर एक्सीडेंट कह लिया उसने।
हाँ।
<laughs> तो उसका के रहा मतलब बेनिफिट होया कि मतलब के लगा तने?
भाई देख, जो प्रेरणा स्रोत था ना उसको तो मैं नहीं खो सकता, वो हमेशा रहेगा वहीं के वहीं, दिल में आज भी है प्रेरणा स्रोत तो। लेकिन एक आगे बढ़ने की चाह मिली भाई कि शो मस्ट गो ऑन पहले भी कही मैंने, और आज अगर मैं खड़ा हूँ ना इस सतर के ऊपर और इस चीज़ ने लेकर, तो कहीं ना कहीं अगर उस तक यह वीडियो पहुँचे तो वो प्रेरणा स्रोत आज भी उतना ही मतलब कि आदरणीय है मेरे लिए। और मैं आज भी चाहूँ कि वो हमेशा खुश रहे जहाँ भी है। और मन्ने प्लस पॉइंट मिला भाई, सच्चाई में जिंदगी जीने का एक रास्ता मिला है।
भाई। बाकी एक चीज़ और भी भाई, मैं तो स्पेशल कई बार इस तरह कॉल भी करा करता भाई का दौरे कदे भी, उस टाइम पे भी अब भी करूँ हूँ, तो एक का बात रहा करे सचिन कुछ सुना तो दे यार। <laughs> तो यार ये सब का सामने है मतलब चल रहा है तो दो लाइन तो होनी चाहिए यार उसके।
<laughs> तो
<laughs> तो दो लाइन तो बने है यार, बिल्कुल बने है।
मतलब कदे आवे है कदे जावे है, पंखे बाल जिसी हो रही है, कदे आवे है कदे जावे है, पंखे बाल जिसी हो रही है। और छोरा तो मैं भी आकर था रही, पर एक छोरी की नस्ली आंखें इसी तीसी हो रही है।
अरे मान गए। यो थोड़ी सी छोटी सी शुरुआत करी है इब, और उस चीज़ में भाई, भाई ने भी बहुत हेल्प करी। आज भाई ने मतलब फिर तो एक बार मेरे खातर वो टाइम वापस लेकर आया। तो एक चीज़ है यार सचिन भाई, ये चीज़ भी आप सब तो नहीं कह सकते।
याद है यार।
तो मतलब वो एक हक होया करे अपना हरियाणा में एक और अपने भारत में भी है कि यह चीज़ एक फेमस है कि आप भाईचारा में इतना हक जता सका हाँ और कितने शायद ना हो सकती यह चीज़। और भाई बाकी मैंने बस बड़ा है बाद में मतलब जिस तरह ही थोड़ा सा इस लाइन में जब आया हूँ ना तो इस चीज़ का बहुत मतलब फील हुआ है अब कि वो टाइम एक अलग ही था जब कॉलेज में रहा करते कि हर एक चीज़ को अपना हक जता दिया करते, बेरा भी ना लगा करता।
याद से। तो जो मैंने देखा जो मैंने सुना है उन तो हम्बल रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है कि जितना मैंने प्यार दे रहे हो भैया तो भी उतना प्यार दियो। और भाई का चैनल The Stage Vibes है वो सब्सक्राइब भी कर लेना भाई, क्योंकि बहुत बढ़िया कंटेंट और इतनी छोटी सी उम्र में इतना जज्बा लेकर भाई चल रहा है, तो हमारा ये कर्तव्य बना कि भाई का सपोर्ट करा। तो देखते रहो भाई आपका अपना चैनल, मैं आपका अपना पत्रकार सचिन कुमार। फिर तो आपका जो बहुत बहुत धन्यवाद करूं, आप पहुँचे। राम राम, नमस्ते।